हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के अंदर आज का लेक्चर नंबर सिक्स है। पाँच लेक्चर पहले अपलोड कर दिए हैं। आज के लेक्चर के अंदर हम करने वाले हैं indoor management का प्रिंसिपल, जिसको बोलते हैं doctrine of indoor management, यानी कि आंतरिक प्रबंधन का सिद्धांत। आंतरिक का मतलब होता है कंपनी के इंटरनल मैटर। इंटरनल मैटर के अंदर होता है जैसे कि कंपनी कोई मीटिंग अनाउंस करती है, उसको मीटिंग को ऑर्गेनाइज करवाती है, जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग हो गई, एजीएम हो गई, यानी कि एनुअल जनरल मीटिंग्स हो गई, है ना। ऐसे ही बहुत सारे उसके अंदर रेजोल्यूशन वगैरह पास करवाना, प्रस्ताव पास करवाना, है ना, ये कंपनी का आंतरिक मामला होता है। ओके, बाहर वाला व्यक्ति जो होता है, जैसे कोई क्रेडिटर है, कोई लेंडर है, कोई सप्लायर है, है ना, कोई डेटर है, उसका इन अंदर के मामलों में दखल अंदाजी वो नहीं देता है, है ना। और यही प्रिंसिपल हमको ये बोलता है। तो doctrine of indoor management का कहना है कि अंदर के काम जितने भी हैं ना, वो मैनेजमेंट को करने हैं। अब अगर वो काम अंदर के मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं कर रहा है तो फिर इसमें जो आउटसाइडर है उसकी कोई मिस्टेक नहीं है। ये ये प्रिंसिपल बोलता है। लेकिन ये अच्छे से समझ में तभी आएगा जब हम इस प्रिंसिपल को अच्छे से समझेंगे। पहले जो है रचनात्मक सूचना का सिद्धांत, डॉक्ट्राइन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस। ये क्या है? रचनात्मक सूचना का सिद्धांत। ये बोलता है कि देखो, कंपनी के दो मेन आर्टिकल्स होते हैं, एमओए मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, यानी कि पार्षद सीमा नियम और पार्षद अंतर नियम, है ना। इनके बारे में डिटेल में लेक्चर नंबर पाँच के अंदर मैंने बताया था, चार में इसमें बताया था, पाँच में इसमें बताया था। अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाके प्लीज़ देख लेना। तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, ये दोनों जो हैं इसकी जानकारी आउटसाइडर को होनी चाहिए, इसकी जानकारी आउटसाइडर को होनी चाहिए, ऐसा कंपनी मान के चल रही है। हमने लास्ट में एक प्रिंसिपल किया था जिसके अंदर ये बताया गया था कि एमओए का जो ऑब्जेक्टिव क्लोज है उसमें अगर कुछ आ, काम जो लिखा हुआ होता है, कंपनी केवल वही काम कर सकती है। तो बाहर का व्यक्ति जो कंपनी के साथ एग्रीमेंट कर रहा है वो पहले एमओए और एओए चेक कर ले, नहीं तो वो फिर एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। वॉइड का मतलब क्या होता है, व्यर्थ हो जाएगा, वो खराब हो जाएगा, है ना। हो सकता है कि सामने वाले व्यक्ति को कंपनी आ, की वजह से उसको नुकसान हो जाए, लेकिन कंपनी सेफ रहेगी। तो ये वाला जो प्रिंसिपल है, ये डॉक्ट्राइन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस, ये यानी कि रचनात्मक सूचना का सिद्धांत, ये वाला प्रिंसिपल बाहरी लोगों से कंपनी की रक्षा करता है, है ना, बाहरी लोगों से कंपनी की रक्षा करता है, ताकि कोई भी व्यक्ति कंपनी के ऊपर कोई गलत क्लेम ना कर सके, है ना। अगर लॉस होगा तो सामने वाले का होगा, कंपनी का नहीं होगा, क्योंकि सामने वाले की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कंपनी के साथ एग्रीमेंट करने से पहले, कॉन्ट्रैक्ट करने से पहले कंपनी के एमओए और एओए को अच्छे से पढ़ लें। बट ये जो है, ये doctrine of indoor management, ये आउटसाइडर की हेल्प करता है, ना कि कंपनी की।
बाहरी व्यक्ति की हेल्प करता है। जो भी बाहरी व्यक्ति है ना उसकी हेल्प करता है कि ठीक है भैया, बाहरी व्यक्ति को एमओ और एओ की जानकारी होनी चाहिए, वहां तक तो ठीक है। अगर उसमें से कुछ नहीं लिखा हुआ और कोई एग्रीमेंट हो गया तो वॉइड हो जाएगा, सामने वाले का नुकसान हो जाएगा, तो ये तो कंपनी के लिए अच्छा है। लेकिन आउटसाइडर की भी रक्षा के लिए, आउटसाइडर की भी सेफ्टी के लिए ये प्रिंसिपल है। ये बोलता है कि ठीक है, एमओए और एओए की जानकारी होनी चाहिए जो अवेलेबल है, पब्लिक डॉक्यूमेंट में जो अवेलेबल है वो जानकारी होनी चाहिए, लेकिन कंपनी के अंदर इंटरनल मैटर की जानकारी वो कैसे रखेगा? डायरेक्टर टाइम पे मीटिंग नहीं करा रखे हैं, कोई रेजोल्यूशन टाइम पे पास नहीं करा रखे हैं, टाइम पे ऑडिट नहीं करवा रहे हैं, टाइम पे अकाउंट्स को मेंटेन नहीं कर रहे हैं, टाइम पे एजीएम नहीं अपॉइंट कर रहे हैं, डायरेक्टर को टाइम पे अपॉइंट नहीं कर रहे हैं, तो अंदर की जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में उसको कैसे पता चलेगा? तो कंपनी की इंटरनल जो मैटर्स होते हैं, आंतरिक जो चीज़ें होती हैं, उसके बारे में अगर आउटसाइडर को नहीं मालूम है तो इसमें आउटसाइडर की कोई गलती नहीं है, वो कंपनी की मिस्टेक मानी जाएगी। ओके, लेकिन लेकिन इस प्रिंसिपल के अंदर एक चीज आउटसाइडर को ध्यान में रखनी चाहिए, वो क्या? अगर आउटसाइडर वो इंफॉर्मेशन निकलवा सकता है तो उसको निकालनी जरूरी चाहिए। हाँ, नहीं निकलवा सकता वो इंफॉर्मेशन कंपनी के बारे में, कंपनी के indoor management की इंफॉर्मेशन अगर उसके पास में नहीं हासिल कर सकता तो नहीं, लेकिन बिल्कुल इजीली अवेलेबल थी तो फिर उसकी गलती मानी जाएगी। या फिर अंदर कंपनी की बहुत बड़ी मिस्टेक्स चल रही है, फ्रॉड चल रहा है और उसको पता था तो फिर उसकी गलती मानी जाएगी। पता होते ही फिर क्यों आपने एग्रीमेंट किया, लेकिन उसको पता नहीं है और इजीली वो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल भी नहीं थी कि कंपनी के अंदर क्या चल रहा है, तो सामने वाले की आउटसाइडर की गलती नहीं मानी जाएगी, फिर वो मिस्टेक कंपनी की होगी। तो ये जो प्रिंसिपल है डॉक्ट्राइन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस, यानी कि रचनात्मक सूचना का सिद्धांत, ये कंपनी की रक्षा करता है, कंपनी को सेव करता है आउटसाइडर से। और ये वाला जो प्रिंसिपल है doctrine of indoor management, आंतरिक प्रबंध का सिद्धांत, ये बाहरी लोगों को बाहरी लोगों को हेल्प करता है, बाहरी लोगों की रक्षा करता है कंपनी के अंदर जो हो रहा है उन मामलों में। ओके, तो ये दो प्रिंसिपल हैं, लेकिन इन दोनों को अगर एक साथ समझा जाए तो ये दोनों अच्छे से समझ में आ जाते हैं। तो इसी के साथ में ये प्रिंसिपल, ये कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है। नेक्स्ट जो है हम आगे बढ़ेंगे और कंपनी के इनकॉर्पोरेशन को देखेंगे और आगे के सेक्शंस जो है सेक्शन नंबर छः सात आठ वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर थोड़ा लेंदी और लंबा आएगा, आज का सिंपल था, आ, हो सकता है कभी दो नंबर चार नंबर का क्वेश्चन इसके ऊपर भी एग्जाम में आ जाता है। ओके, सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।